दियर स्टुडेंट साब क्लास नाइन्थ मैं हूँ हिक्मत उल्लाश शिन्वारी और आज हम किमिस्ट्री का फर्स्ट लिसन पड़ेंगे जो के बेसिक डिफिनेशन्स के बारे में हैं सबसे पहले हम मेटर की बात करते हैं मेटर उस मिटीरियल या उस सबस्टेंस को कहा जाता है जिसका मास भी हो और वाल्यूम या स्पेस भी अकुपाए करता हो मास से जनरली मुराद वजन या वेट होता है यह एसी कोई भी चीज के जिसका वजन हो और वो जगा भी गेरती हो एसी चीज को मेटर कहा जाता है इसको डिफाइन यू करते हैं कि इनीटिंग विच हैस मास एंड अकुपाइज स्पेस इस काल्ड मेटर इसी कोई भी चीज जिसका मास हो और स्पेस अकुपाइज करता हो जगा गेरता हो इसी चीज को कहा जाता है मेटर कहा जाता है फार एक्जामपल वाटर जो है ये एक मिटर है इसलिए कि वाटर को अगर आप लोग इस खाली गिलास में डालेंगे अभी ये गिलास खाली है लेकिन हम अगर इसमें वाटर डालेंगे तो वाटर इस गिलास को बर देगा इस तरह से हम कह सकते हैं कि वाटर जगा गिरता है इसलिए वाटर एक मिटिरियल आपजिक्ट है या इसी तरह से अगर आप लोग इस खाली गिलास का वजन या मास मालूम करें तो फार एक्जामपल ये 0.25 कीजी के बराबर होगा लेकिन अगर फर्स करो इसको हम वाटर से बर दें तो फिर इसका मास फार एक्जामपल वाटर के साथ ये हो जाएगा 1.25 कीजी अब अगर आप लोग जानना चाहते हैं कि मास आफ वाटर कितना है तो मास आफ वाटर अब बराबर होगा 1.25 माइनस 0.25 इक्वल टू 1 कीजी चुंकि वाटर डालने से इस गिलास का वजन बढ़ जाता है इसलिए हम कह सकते हैं कि वाटर का एक वजन होता है या मास होता है और similarly खाली गिलास को इस ने बर दिया है तो इसका ये मतलब हुआ कि वो स्पेस भी अकुपाइ करता है इसलिए वाटर जो है ये एक मेटर है या एक मिटीरियल आपजिक्ट है इसी तरह से दूसरा एक्जामपल है एक्जामपल नमबर टू फार एक्जामपल आईरन आईरन लोहे को कहा जाता है आईरन का एक टुकड़ा मिसाल की तोर पर अगर आप लोग ले लें तो इस टुकड़े का मास भी होता है और ये स्पेस भी अकुपाइ करता है इसलिए आईरन का ये जो टुकड़ा है ये मेटर का एक एक्जामपल है तीसरी नमबर पर हम लेते हैं एर फार एक्जामपल एर है या फार एक्जामपल कोई भी गेस है जैसे के आकसीजन गेस है या कारबन डायकसाइड गेस है वो भी स्पेस अकुपाइ करते हैं सिमिरली इनका मास भी होता है सपोज करें कि आपके पास एक गुबारा है और ये गुबारा अभी आपने किसी गेस या हवा से बरा नहीं है तो इस बेलून का मास भी कम होता है और इसका वालियूम भी कम होता है लेकिन अगर आप इसमें एर या कुई भी गेस इसमें डाल दें तो इस तरह से ये गुबारा असे बड़ा हो जाता है तो गुबारा बड़ा हो जाता है किस होजा से क्यूंकि इसमें गेस आजाती है गेस स्पेस भी एको पाए करती है और अगर आप इसका मास मालूम करें तो इसका जो मास होगा वो हाई होगा और ज्यादा होगा जबकि यहाँ पर इसका जो मास है वो लोवर मास होगा इसलिए हम कह सकते हैं कि एर इस अ काइंड आफ मेटर Students दूसरा Definition है Element का Element किसे कहते हैं एक एसा Material Substance जो कि सिर्फ और सिर्फ एक किसम के Atom से बना होता है उस Substance को Element कहा जाता है तो अब दिफिनेशन के मताविक, अबस्तेंस को इभी इस अबस्तेंस? एट नाट बी गन्वर्टेंट इन्टो अधर सिंपलर इंटो अधर सिंपलर इसको हम फर्दर सिंपलिफाइ नहीं कर सकते हैं, इसको हम दूसरे सबस्तेंस में या सिंपल सबस्तेंस में कनवर्ट नहीं कर सकते हैं, अब फार इग्जाम्पल हमारे पास एक इलेमेंट है, वो है सूडियम, एन ए, जिसको सूडियम कहा जाता है, अब सूडियम एक इलेमेंट है, और ये एक ही तरह के एटम्स पर मुश्तमिल होता है, इसके साथ आप जू भी कर लें, आप इसको मजीद सिंपल दूसरे एटम्स में कनवर्ट नहीं कर सकते हैं, इसलिए सूडियम एज एन एग्जाम्पल आफ एन एलेमेंट, सिकेंड एग्जाम्पल है, फॉर एग्जाम्पल आइरन ये भी एक इलेमेंट है, अब आइरन एक ही तरह के एटम्स पर मुश्तमिल होता है, तमाम एटम्स एक जैसे होते हैं, इसलिए हम इनको दूसरे सिंपल सबस्टेंश में कनवर्ट नहीं कर सकते, तिसरा एग्जाम्पल है अक्सीजन का, अक्सीजन गेस जो के ओटू जिसका फार्मूला है, वो भी एक इलेमेंट का नाम है, छोते नमबर पर जो मशहूर इलेमेंट है, वो है ऐलुमीनियम, जिसे आज, कल, लोग, कड़कियां और दरवाजे बगएरा बनाते हैं, एलुमीनियम का सिंबल एल होता है, ये कुछ ऐसे सबस्टेंश हैं, जिनको मजीद सिंपलिफाई नहीं किया जा सकता, इसलिए इनका नाम है इलेमेंट, दूसरी चीज़ जो एलेमेंट में देखी गई है, वो ये है कि एलेमेंट के तमाम एटम्स का इटामिक नंबर, एक जैसा होता है, सेम होता है, इसलिए हम एलेमेंट को इस तरह भी डिफाइन कर सकते हैं, के इसा कुई भी सबस्टेंस, इसा कुई भी सबस्टेंस, वो जो आल एटम्स, हैव सेम एटामिक नंबर, एटामिक नंबर क्या चीज़ है, एटामिक नंबर से मुराद होता है, इटामिक नंबर का मतलब होता है, नंबर आफ, नंबर आफ प्रोटोंस, किसी एटम के नुकलियस में, जितनी तादाद में प्रोटांस होते हैं, उनको कहा जाता है इटामिक नंबर, अब फार एक्जाम्पल, सूडियम जो है, जिसका इटामिक नंबर 11 है, अब इसके हर एटम के अंदर 11 प्रोटांस होते हैं, इसलिए हर एटम का इटामिक नंबर एक जैसा होता है, इसलिए सूडियम को हम एलिमेंट कहेंगे, सिमिलरली, मिजाल के तोर पर, मिगनीशियम है, अब मिगनीशियम के, जितनी भी एटम्ज होते हैं, उसमें 12 प्रोटांस होते हैं, जैसे कि, फार एक्जाम्पल, कार्बन है, कार्बन के तमाम एटम्स के, 6 प्रोटां होते हैं, इसलिए N का Atomic Number 6 है तो कोई भी ऐसी चीज जिसके तमाम Atoms का Atomic Number एक जैसा हो उनको Element कहा जाता है Students, अगला Definition Compound का है Compound ऐसी Substance को कहा जाता है कि जो दो या दो Elements के Chemical Combination से बन जाता है उनके Atoms आपस में Natural Forces के जरिये से जुड़े हुए होते है और उन Forces को Chemical Bonds कहा जाता है Bonds के दो तीन Types होते है इन में से कुई भी किसी किसम का Bonds भी दो Atoms के दर्मियान या दो से ज्यादा Atoms के दर्मियान हो सकता है तो Let's Define It हम इसको Define करते है A Compound is a Pair Substance जरूरी शर्त यह है कि It should be a Pair Substance यह एक खालिस Substance होना चाहिए के लित तो तो तोई समय कोoka और च यह जबने को किसुब आरे लिए माटे यह इसे कांश दो ने होकन को है सुब अनंढ़न टोवराव पालती है तो तो ने in fixed proportion in fixed proportion by natural forces called chemical bonds for example water यह एक compound है water किस तरह से बनता है जब hydrogen gas और oxygen gas को आपस में react कराया जाता है यानि hydrogen gas को burn किया जाता है तो इन दोनों की मिलने से एक compound हासिल होता है जिसका नाम है water और उसका formula है H2O यहां water molecule में hydrogen और oxygen की बीच attractive force मौजूद है इसका नाम है covalent bond तो hydrogen और oxygen elements आपस में मिले हुए हैं through covalent bond इसी तरह से जो दूसरा hydrogen है वो भी oxygen के साथ एक covalent bond के जरिए से मिला हुआ है therefore water will be called a compound इसी तरह से हमारा दूसरा example है salt जो common salt कहलाता है जिसको हम इस्तिमाल करते रहते हैं kitchen में उसका formula होता है NaCl और ये बनता किस तरह से हैं कि जब sodium को chlorine gas के साथ chemically react कराया जाये इसको heat दी जाये तो sodium chloride बन जाता है अब जो sodium chloride बनता है तो इस sodium chloride के अंदर sodium के positive ions होते हैं और chloride के negative ions होते हैं और इन दो ions की बीच एक attraction मौझूद होता है एक natural force exist करता है जिसको हम ionic bond कहते हैं तो ये दोनो ions आपस में एक ionic bond के जरिये से मिले हुए हैं इसलिए sodium chloride जो है ये हमारा एक common example है एक compound का इसके अलावा हमारे एर्द गिर्द बहुत सारी चीजें ऐसी मौझूद है जो के compounds है फार एक्जामपल glucose ये एक compound है जिसका formula C6, H12 और O6 है और इसमें carbon, hydrogen और oxygen के elements या उनके atoms chemical bonds के जरिये से आपस में मिले हुए हैं फूर्थ नमबर पे है फार एक्जामपल ammonia ammonia जो है ये एक gays का नाम है इसमें nitrogen और hydrogen आपस में covalent bonds के जरिये से मिले हुए हैं तो ये कुछ examples हैं compounds के अब अगर इस compound को आप लोग simplify करना चाहो तो आप इनको simplify कर सकते हो अब इनकी खुसूसियात क्या हैं वो ये हैं के दियर प्रॉपरिटीज दियर प्रॉपरिटीज आर different from from दियर एलेमेंट्स जो इनके एलेमेंट्स हैं उनके characteristics उनकी प्रॉपरिटीज कुछ और होंगी जबकि इनकी प्रॉपरिटीज इनसे मुख्तलिफ होंगी अब for example hydrogen gauge जो है it burns यह आग पकड़ती है इसको जलाया जा सकता है it can be burnt oxygen gauge जो है वो it helps in burning यानि जहां जहां पर burning होती है combustion का process होता है fuel, diesel वगएरा जलता है koela जलता है, लकडी जलती है वहाँ oxygen की मुझूदगी जरूरी होती है और oxygen उसमें help करती है but water water जो है जो के इनका compound है यह न तो burn करता है नहीं इसकी burning हो सकती है नहीं इनको जलाया जा सकता है nor helps in burning नहीं यह burning में help करता है आपको पता है कहीं आग बुजाना हो तो लोग पानी डालते हैं पानी न तो खुद जलने वाला material है और नहीं वो burning process को speed up करता है इसलिए हम कह सकते हैं कि water के जो properties हैं वो इनके elements से totally different होते हैं इसी तरह से एक और example है कि जैसे for example carbon dioxide gas है carbon dioxide अब carbon dioxide एक gase है तो देखिएं carbon जो है ये solid होता है और इसका color black होता है इसका color black है और ये एक solid substance है oxygen जो है ये gase है और ये colorless होता है colorless होता है but carbon dioxide gas जब carbon से बनती है तो carbon dioxide gas एक gase है similarly ये एक colorless compound है इसलिए हम कह सकते हैं कि carbon dioxide की जो colorlessness है या उनका color है वो carbon के black color से totally different है एक और example में आपको देता हूँ वो है iron sulfide का iron sulfide iron से बनता है जो कि if e है और sulfur से बनता है इन दोनों को जब हम heat करते हैं उन दोनों से iron sulfide बनता है अब iron जो है it can be attracted by magnet attracted by magnet magnet इसको अपनी तरफ attract करता है sulfur जो है not attracted इसको magnet अपनी तरफ attract नहीं करता similarly iron का जो color है वो gray होता है लेकिन sulfur का जो color है ये yellow होता है अब इसके मुकाबिले में iron sulfide ये एक black color का material है और it is also not attracted by magnet तो हम कह सकते हैं कि magnetism के हिसाब से iron sulfide और iron में फर्क है iron is attracted by magnet iron sulfide is not attracted sulfur color के हिसाब से different है sulfur is yellow while iron sulfide is a black material third definition है mixer का mixer के से कहते हैं अगर हम दो elements को या दो मुख्तलिफ compounds को चाहे वो solid हों चाहे वो liquid और solid हों या दोनो liquids हों अगर इनको हम इस तरह से मिलाएं कि उनके दर्मियान कोई chemical change या chemical reaction ना हो तो इस सूरत में बनने वाला जो substance होता है या बनने वाला जो material होता है उसको mixture कहा जाता है तो mixture क्या चीज़ हैं तो इस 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 पेवर सबस्टेंस सबसे पहली बात यह है कि यह इंपेवर होता है इस लिए कि पिरिटी तब होती है जब एक ही सबस्टेंस हो अब अगर दो चीज़े आपस में mix हो जाएं तो पिर हम उनको इंपेवर सबस्टेंस कहींगे तो हम define करते हैं के An M-pavar substance that contains two or more than two pavar substances. Pavar substances that retain their individual chemical characteristics. This is called a mixture. सबसे पहली बात यह है कि यह M-pavar substance होता है. इसलिए M-pavar होता है because it contains two or more than two pavar substances. मिसाल के तोर पर आप एक गिलास में पानी ले ले. इसमें अब पानी पड़ा हुआ है और पानी का कुई कलर नहीं है. तो यह एक कलरलिस वाटर है. अब अगर आप इसमें मिसाल के तोर पर red ink डाल दें. Red color का ink डाल दें. या red color का कुई भी solid substance इसमें मिलाएं. तो यह क्या होगा तोर दें के बाद कि यह जो गिलास है इसमें जो अब बनने वाला material होगा. That will be of red color. यह red color का होगा और इसमें red color पूरी तरह से mix हुआ होगा. Ink इसमें पूरी तरह से mix हो चुका है. इस चीज़ को अब हम क्या कहते हैं? इसको हम mixer कहते हैं. अब हम यह कहते हैं के They retain their individual chemical characteristics. यानि यहाँ पर पानी के वही characteristics होंगे जो यहाँ पर हैं. कोई change उसमें नहीं होगा. वो इस तरह से हैं कि अगर फरस करो हम इस पानी में suppose कर लें कि सूडियम का एक टुकड़ा डाल दें सूडियम का टुकड़ा इसमें डाल दें तो सूडियम इसके साथ reaction करेगा और इसको आग लग जाएगी. It will catch fire. इतना एक जुतर्मिक reaction होता है कि सूडियम जब इसके साथ reaction करने लगता है तो सूडियम को आग लग जाती है बलकि आग उस hydrogen को लगती है जो इस process में बनती रहती है. Similarly अगर फरस करो सूडियम हम इसमें डाल दें जो कि एक solution है या एक mixture है तो still it will catch fire. यहाँ पर भी पानी का वही behavior होगा जो यहाँ पर है. तो हम कह सकते हैं के इसी तरह से हमने यहाँ पर जो डाला था वो red ink था. For example हमने जो ink यहाँ पर इस पानी में मिलाया था वो red color का ink था. तो before edition it was of red color लेकिन जब हमने इसको पानी में मिलाया तो अभी भी इसका color red है. इसलिए हम कह सकते हैं कि इस ink ने अपना characteristic retain कर दिया है. तो इसलिए definition की मताबक एक ऐसा mixture कि जो दो या दो से ज़्यादा impure substances पर मुश्टमिल होता है और after mixing वो अपने characteristics को retain करते हैं. तो इसे चीज़ को हम mixture कहेंगे. इनकी दो types होते हैं. एक को कहा जाता है homogenous mixture. mixture homogenous mixture का मतलब ये है कि this is a kind of mixture which have same composition throughout throughout इसे क्या मुराद है? इसे ये मुराद है कि जैसे फर्स करो आपने एक solution बनाया है या आपने एक mixture बनाया है ये water के molecules या water solvent के तोर पर हमने इसमें डाला है तो अब हम इनके molecules को black से show करते हैं तो black molecules are water molecules हमने suppose करें कि red color का कोई भी solid इसमें मिलाया है तो जैसे मिसाल के तोर पर हम इसमें कोई dye मिलाते हैं या कोई ऐसा solid मिलाते हैं जिसका color red हो तो अब हम देखेंगे कि red color पूरी तरह से इस glass में चाया हुआ है और इसके हर हर कोने पर ये पहुंचा हुआ है तो चुंके अब red color every place every point पर equally मौजूद है इसलिए हम कह सकते हैं कि ये एक homogeneous mixture है अगर फर्स करो आप लोग एक plates लेते हो या एक dish लेते हो और इसमें दो चीज़ी मिलाते हो जिसे for example ये मैंने एक चीज़ मिला दी और उसके बाद मैं इसके साथ एक और चीज़ भी मिला लेता हूँ ये दोनों मिला दी हैं मैंने लेकिन अभी मैंने इसको shake नहीं किया है हमने इसको mix नहीं किया है तो जब हम इसको mix करेंगे तो यहाँ पर ये होगा कि जहां जहां red red रहेगा red color का material mix होगा उसी ratio से और same ratio के साथ इन में black color का जो material है वो भी present होगा आप जहां से मर्जी एक ठुकड़ा उठा लें तो इसमें आपको red color भी नज़र आएगा याणि red substance भी present होगा और उसी हिसाब से इसमें black भी present होगा तो हम कह सकते हैं कि इस point पर या किसी भी point पर composition दोनों का same होगा concentration दोनों का same होता है इसलिए हम इसको अब homo genius mixture कहते हैं this is called homo genius इसकी मुकाबिले में जो दूसरा है उसको कहा जाता है hetero genius hetero genius mixture एक एसे mixture को कहा जाता है कि जिसका composition throughout same नहीं होता याणि it has no it doesn't have या हम यह कह सकते हैं कि it's a composition is not same throughout जिसे for example soil है soil इसका एक अच्छा एक्जामपल है soil में किसी किसी जगह पर मिसाल की तोर पर rate होती है जैसे sand है for example rate होती है उसके साथ for example मटी भी होती है यानि जो चकनी मटी होती है वो भी साथ शामिल होती है किसी जगह पर चोटे मोटे पत्तर भी होते हैं stones या conquer भी होते है तो अब वो किसी जगह पर मिसाल की तोर पर soil है किसी जगह पर sand है किसी जगह पर stones है तो हर जगह ये मुख्तलिफ होते हैं किसी जगह पर ये ज्यादा होते हैं amount में stones और किसी जगह पर कम होते हैं इसलिए हम कह सकते हैं कि soil जो है ये एक heterogeneous mixture का एक example है similarly जब तक हमने इसको mix नहीं किया इसको भी हम heterogeneous mixture कह सकते हैं इसलिए कि इसका composition भी हर जगा या पूरी body में same नहीं है तो ये था हमारा आज का lecture जो के basic definitions के बारे में है अगले lecture में हम मजीद definitions पढ़ेंगे जो 9 के course में शामिल है तब तक की लिए खुदाहफिज और Allah आपका हामी और नासिर हो मेरे इस channel को आप जरूर सबस्क्राइब करें ताकि आपको अच्छी अच्छी वीडियोज मिले और अगर कोई question है तो आप comments में लिख देजिए Thank you very much, शुक्रिया